नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel Santosh Academy पर। दोस्तों मैं आपसे एक वादा करता हूं, पहला नंबर तो मैं एक प्रॉमिस कर लेता हूं आपसे कि यह वीडियो यदि आप देख लेते हैं तो आपको जो भी लेसन है, जो इसके बाद भी जो भी वीडियो हम लाएंगे, जो भी चीज पढ़ाएंगे, आप इंग्लिश से हिंदी अर्थ यानी इंग्लिश से उसका हिंदी अर्थ निकालना एकदम आसान है, एकदम धुआं है, ठीक है ना, यानी एकदम हवा कह सकते हो, बहुत ही आसानी से उसको आप समझ जाओगे। जितने भी प्यारे विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप दो चार मिनट जरूर इस वीडियो पर समय दीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्या है। बहुत ही सरल होता है। देखिए फर्स्ट फ्लाइट पहला लेसन, पहला भाग है जिसका पहला लेसन है A Letter to God, जिसके राइटर हैं जीएल फ्रेंड्स। जीएल फ्रेंड्स। देखिए ये पहला लेसन है। अब थोड़ा सा हम अबाउट द ऑथर के बारे में समझ लेते हैं। A Letter to God का मतलब है एक पत्र टू गॉड, भगवान को, अर्थात भगवान को एक पत्र, यानी कोई है जो भगवान के लिए क्या लिखता है, एक पत्र, जिसके राइटर है जीएल फ्रेंड्स। ठीक है, अब थोड़ा सा हम लेखक के बारे में समझ लेते हैं, ऑथर के बारे में, राइटर के बारे में, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, देखिए अबाउट द ऑथर, अबाउट माने के बारे में, द ऑथर माने लेखक, अर्थात लेखक के बारे में। देखिए लिखा क्या है, the author, the author of the story यानी कहानी के लेखक, अथर माने लेखक, ऑफ माने का की के, द स्टोरी यानी कहानी के लेखक, A Letter to God भगवान को एक पत्र, यानी जो कहानी है भगवान को एक पत्र या भगवान के लिए एक पत्र, उस कहानी के लेखक हैं कौन है, इज रिटन लिखित है बाई, किसके, बाई माने के द्वारा, जीएल फ्रेंड्स यानी जीएल फ्रेंड्स के द्वारा लिखित है, क्या रचित है या कौन सी कहानी, A Letter to God. He was one of the greatest, he was वह थे या वह हैं, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट महान, महानतम राइटर्स, महानतम लेखकों में से एक, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट महानतम से, महानतम यानी महानतम से एक राइटर यानी लेखक, ऑफ दैट टाइम उस समय के, दैट टाइम माने उस समय के। ही वाज मैक्सिकन, वह, ही वाज मैक्सिकन पोएट, वह एक मैक्सिकन कवि थे, नोवेलिस्ट यानी उपन्यासकार थे, एंड आल्सो और भी क्या थे, जर्नलिस्ट यानी पत्रकार, जर्नलिस्ट माने पत्रकार। अब देखिए अर्थात वह क्या, वह एक मैक्सिकन कवि, उपन्यासकार और पत्रकार भी थे। ठीक है, द स्टोरी रिवॉल्व्स, रिवॉल्व्स मानो घूमना या चक्कर लगाना, अर्थात द स्टोरी कहानी घूमती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है, कहानी घूमती है, अराउंड अराउंड द आइडिया उस विचार के चारों ओर, of having unquestionable faith in God. Unquestionable का मतलब दृढ़ निश्चय, अर्थात फेथ माने विश्वास, इन गॉड भगवान में दृढ़ निश्चय वाला विश्वास उस विचार के चारों तरफ घूमती है का यह कहानी। ठीक है, ये आप लेखक के बारे में जान गए हो, लेखक कौन है, कहाँ के हैं, कैसे हैं, ये क्या क्या थे, ठीक है ना, इतना आप जान गए हो लेखक के बारे में। चलिए अब आगे दिया है अबाउट द लेसन। अब अबाउट द लेसन का मतलब यह है कि इस पाठ के बारे में, अब इस पाठ के बारे में जो हम इतना समय दो चार मिनट में समय वेस्ट करेंगे, हम उसके बारे में तो पढ़ेंगे ही, आपको नॉर्मल में बता देता हूँ।
एक किसान था जिसका नाम Lencho था, वो उसकी एक फसल थी, वो सोचा फसल अच्छी होगी, लेकिन फसल अच्छी तो हुई, उसने सोचा बरसात हो जाए तो और ठीक है, बरसात तो हुई लेकिन कायदे का बरसात होगा, कुछ अच्छा ही बरसात हो गया और उसकी फसल नष्ट हो गई। अब वो भूखा प्यासा सोचा कि मैं भूखा प्यासा रहूंगा, यहाँ कैसे रहूंगा, कोई मेरी हेल्प करने वाला नहीं है, तब मैं भगवान से मदद मांगता हूँ। तो अर्थात वह भगवान के पत्र लिखता है और उस पत्र का जवाब पाता है कि नहीं पाता है, कैसे पत्र पहुंचता है, इसी बारे में पूरी कहानी है। ठीक है, चलिए अब बिफोर यू रीड, अब बिफोर यू रीड यही चीज हुआ, यानी कहानी के ही बारे में, ठीक है ना। चलिए अब डायरेक्ट हम जहां हमारा मेन है, जहां आप यूपी बोर्ड एनसीईआरटी पढ़ेंगे, वहां से हम मेन कहानी आपके स्टार्ट करते हैं। ठीक है, देखिए आपकी कहानी स्टार्ट होती है यहां से, ध्यान दीजिएगा। अब पेज तेरह नंबर है, अब बाकी आप ध्यान दे लीजिएगा यहां से, ठीक है ना। अब देखिए, हम देखिए यहां से आपका स्टार्ट होता है, ठीक है ना, यहीं से स्टार्ट होगा, तेरह नंबर पेज है। चलिए देखते हैं क्या है ये। देखिए द हाउस, द हाउस का मतलब वह घर, द ओनली वन एकमात्र अकेला, in the entire valley, entire माने संपूर्ण, वैली माने घाटी, सेट माने स्थित होना, on the crest, on the crest का मतलब क्या होता है, चोटी, क्रिस्ट माने चोटी, ऑफ ए लो हिल निचली पहाड़ी के चोटी पर स्थित था। कहने का मतलब वह घर जो अकेला संपूर्ण घाटी में निचली पहाड़ी के चोटी पर स्थित है या था, ठीक है। फ्रॉम माने से, दिस हाइट इस ऊंचाई, दिस माने यहाँ होगा यह, फ्रॉम दिस हाइट इस ऊंचाई से, फ्रॉम दिस हाइट इस ऊंचाई से, वन, वन माने यहाँ होगा कोई या कोई भी, कुड सी। एक चीज दिमाग में रखिएगा, आप नीचे हिंदी पे ध्यान मत दीजिएगा ना अपने किताब में, सिर्फ इंग्लिश टू इंग्लिश देखिएगा, आपको मैं गारंटी देता हूँ आप समझ जाओगे, इतना मेरा चैलेंज है। देखिए फ्रॉम दिस हाइट इस ऊंचाई से, वन कोई भी, कुड सी देख सकता था, कुड कैन का सेकंड पास्ट फॉर्म है कुड, देख सकता था द रिवर किसको, नदी को, कोई भी क्या देख सकता था उस ऊंचाई से, द रिवर नदी को, एंड द फील्ड खेतों को, कौन से खेत, ऑफ रिप कॉर्न पके हुए मकई के खेतों को, डॉटेड जो कि लगे, डॉटेड माने देखो लदा होना या लगे होना, विथ द फ्लावर्स, देखिए कहने का मतलब फूलों से लगे हुए मकई के, मकई के खेतों को और नदियों को वन कुड सी कोई भी देख सकता था, ठीक है ना। फिर दिया है द फ्लावर दैट, दैट का मतलब यहाँ होगा जो, जो ऑलवेज सदैव प्रॉमिस्ड वादा करते थे, अ गुड एक अच्छी हार्वेस्ट मतलब फसल, एक अच्छी फसल का, ठीक है ना। और उसके बाद दिया है द ओनली थिंग केवल एक चीज, केवल एक चीज, द अर्थ नीडेड पृथ्वी को आवश्यकता थी या जरूरत थी, was a down pure, down pure का मतलब होता है एक बारिश अर्थात वर्षा की, ठीक है, एक वर्षा की, और अथवा एट लीस्ट कम से कम, एट लीस्ट का मतलब कम से कम, अ शावर एक बौछार की, अर्थात कहने का मतलब द ओनली थिंग केवल एक चीज, द अर्थ है जिसकी जरूरत थी, किसको, द अर्थ नीडेड पृथ्वी को आवश्यकता थी, वाज ए डाउनपोर वह था अ डाउनपोर एक वर्षा, और अथवा एटलीस्ट कम से कम अ शावर एक बौछार की, ठीक है ना। जैसे शावर आपके बाथरूम में लगा रहता है वैसे ही नॉर्मल समझो एक फव्वारे की, यानी हल्का धीमी धामा बारिश भी हो जाए तब भी। थ्रू आउट माने यहाँ होगा पूरा, द मॉर्निंग पूरी सुबह या सुबह तक, Lencho, Lencho यही किसान का नाम आ गया, देखिए यही है Lencho का Lencho, हु जो न्यू जानता था, past indefinite second form, who, who knew जो जानता था, हिज फील्ड्स अपने खेतों को, इंटीमेटली बहुत ही अच्छी तरह से, अच्छी तरह से जो अपने खेतों को अच्छी तरह से जानता था। हैड डन जिसने कुछ नहीं किया था, नथिंग, नथिंग माने कुछ नहीं, जिसने कुछ नहीं किया था, एल्स के सिवाय, बट सी द स्काई यानी आकाश को देखने के सिवाय, towards the north east, towards माने के तरफ, the north east, north east का मतलब होता है उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व की तरफ आकाश को देखने के सिवाय कुछ नहीं किया था, ठीक है ना। समझ में आ गई बात, बहुत ही सरल है। अब मैं दोहराऊंगा नहीं, आप यह वीडियो बैक करके या फिर दोबारा से देख सकते हैं, बहुत ही सरल है। अब देखिए अगला पैराग्राफ हम चलते हैं। अगला पैराग्राफ है नाउ वी आर, यहाँ साइलेंट है are, now we are really going to get some water woman. अब देखिए नाउ माने अब, वी आर रियली हम वास्तव में, गोइंग टू गेट पाने वाले हैं या प्राप्त करने वाले हैं, सम वाटर कुछ पानी, ओमेन, यहाँ ओमेन मतलब महिला या स्त्री कह सकते हो। अब ये किसने कहा, ओमेन महिला ने। अब महिला कौन है आगे बताएगा। द ओमेन वह महिला, हु जो वाज प्रिपेयरिंग तैयार कर रही थी या बना रही थी, सपर, सपर मतलब रात्रि का भोजन, रात्रि का भोजन। रिप्लाइड उत्तर दिया, यस गॉड विलिंग, यस हाँ, गॉड विलिंग यदि भगवान ने चाहा या भगवान की इच्छा हुई, ठीक है ना। अब देखिए द ओल्डर बॉयज, यहाँ ओल्डर का मतलब होता है न-, बड़े लड़के, बड़े लड़के, द ओल्डर बॉयज बड़े लड़के, were working in the field, जो ओल्डर बॉयज बड़े लड़के वर्किंग काम कर रहे थे, इन द फील्ड खेतों में, वाइल जबकि द स्मॉलर छोटे ones were playing near the house, बल्कि जो कि वाइल जबकि द स्मॉलर वंस छोटे जो लड़के थे उनमें से वर प्लेइंग खेल रहे थे नियर द हाउस घर के नजदीक, अनटिल जब तक the woman called to them all, वह तब तक खेलते रहे जब तक द वोमेन यानी महिला ने कॉल्ड माने पुकारा, टू देम ऑल उन सभी को, अर्थात महिला ने जब तक उन सभी को नहीं पुकारा तब तक वह खेल रहे थे।
कम फॉर डिनर, भोजन के लिए, यानी रात्रि के भोजन के लिए जब तक महिला ने नहीं पुकारा, ठीक है। इट वाज ड्यूरिंग, समझना ध्यान से, इट वाज ड्यूरिंग, अब ड्यूरिंग माने के दौरान होता है, यानी के समय। अब किसके समय? द मील, भोजन के दौरान। It was, it was during the meal, भोजन के दौरान यह था। Just as Lencho had predicted, यहाँ देखिए ये हैड है, Lencho हैड प्रेडिक्टेड, प्रेडिक्टेड माने भविष्यवाणी करना, जैसा कि जस्ट एज, जैसा कि Lencho ने हैड प्रेडिक्टेड भविष्यवाणी की थी, पास्ट परफेक्ट है। बिग ड्रॉप्स, बड़ी बूंदे, ऑफ रेन, वर्षा की, वर्षा की बड़ी बूंदे, बिगेन प्रारंभ हो गई, टू फॉल गिरना, ठीक है ना, फॉल माने गिरना, टू फॉल माने भी गिरना, ठीक है। जैसा कि Lencho ने भविष्यवाणी किया था कि बिग ड्रॉप्स बड़ी बूंदे ऑफ रेन वर्षा की बिगेन टू फॉल गिरना प्रारंभ हो गई। जैसा कि Lencho ने कहा था कि we are going to get some water, हम पानी प्राप्त करने वाले हैं कुछ, तो वही, वही भविष्यवाणी उसकी सही होने लगी। देख उसके बाद दिया in the north east, in the north east उत्तर पूर्व में, ह्यूज माउंटेन्स विशाल पहाड़ यानी पर्वत, ऑफ क्लाउड्स किसके? बादलों के, यानी जब बादल देखिए जब छा जाते हैं तो पहाड़ की तरह दिखते हैं ना आसमान में, वही बोला है बादलों के ह्यूज माउंटेन विशाल पहाड़ कुड बी सीन देखे जा सकते थे, अप्रोचिंग यानी आते हुए या पास आते हुए या समीप आते हुए। द एयर वाज फ्रेश, जो हवा थी वाज फ्रेश एकदम ताजी थी, एंड स्वीट और मधुर थी, सुहावनी थी, ठीक है। जब देखिए जब एकदम बरसात होने लगती है तो मौसम सुहावना हो जाता है, हवा एकदम ठंडी ठंडी और मधुर सी लगने लगती है, अच्छी लगने लगती है, ठीक है। उसके बाद the man, the man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body and when he return he exclaimed. अब देखिए इसको समझिए, द मैन वेंट आउट, आदमी वेंट आउट बाहर गया, फॉर नो अदर रीजन बिना किसी कारण के, देखिए अन्य रीजन, अदर रीजन यानी अन्य कारण, किसी अन्य कारण के नहीं, then to have the pleasure यानी प्रसन्नता के लिए गया, ऑफ फीलिंग महसूस करना, द रैन वर्षा को, ऑन हिज बॉडी अर्थात अपने शरीर पर, हिज माने अपना यानी अपने शरीर पर वर्षा की बूंदों को महसूस करने के लिए, और महसूस क्या, खुशी को महसूस करने के लिए वह बाहर गया और किसी रीजन से नो गया, नहीं गया, नो अदर रीजन, ठीक है। एंड और व्हेन जब ही रिटर्न वह लौटा या वह वापस आया, ही एक्सक्लेम्ड वह बोला, These are not rain drops, these are these माने ये सभी, आर नॉट नहीं है, रेन ड्रॉप्स वर्षा की बूंदे, फॉलिंग फ्रॉम द स्काई जो गिर रही हैं, फ्रॉम द स्काई आकाश से, अर्थात ये जो आकाश से गिर रही हैं ये वर्षा की बूंदे नहीं है। दे आर न्यू कॉइन्स, ये हैं न्यू कॉइन्स नए सिक्के। द बिग ड्रॉप्स बड़ी बूंदे आर टेन सेंट। अब देखिए जैसे अपने यहाँ सिक्का चलता है, अमेरिकन डॉलर चलता है, ठीक है, अपने यहाँ रुपया चलता है, सॉरी अपने यहाँ रुपया चलता है, अदर जगह डॉलर चलता है, तो वैसे ये जो एरिया है यहाँ सेंट नामक चलता है, ठीक है। द बिग ड्रॉप्स बड़ी बूंदे आर हैं टेन सेंट, दस सेंट, उसके बाद पीसेज, ठीक है। And the little ones are five, और जो छोटे हैं वो कितने के हैं, पांच के सिक्के हैं कह सकते हो, ठीक है ना। देखिए नहीं समझना तो इसको समझिए। द बिग ड्रॉप्स बड़ी बूंदे आर हैं टेन सेंट पीसेज, दस सिक्के, दस के सिक्के, एंड द लिटिल और जो छोटी बूंदे हैं वंस आर फाइव, वे पांच के सिक्के हैं, ठीक है ना। अब चलिए अगले पैराग्राफ में चलते हैं। बहुत ही सरल है, आपको लगता है हार्ड है, ठीक है ना। देखिए तीसरा पैराग्राफ क्या है, देखिए दिया है विथ ए सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन, विथ माने साथ, अ सेटिस्फाइड यानी एक संतुष्टि, एक्सप्रेशन माने भाव, एक संतुष्टि भरे भाव से, ठीक है ना। अर्थात जैसे कोई काम आपका हो जाए, आप खुश हो जाए, एकदम संतुष्ट हो जाए, तो उस नजर से जब देखते तो वही बोला है विथ अ सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन, एक संतुष्टि भरे भाव से ही रिगार्डेड, उसने देखा द फील्ड, किसको, खेत को, ऑफ रिप कॉर्न, मकई के, मकई के खेत को, with its flower, with its flowers का मतलब होता है इनके साथ जो फूल थे, ठीक है ना। उसके बाद दिया है draped in a curtain of rain, देखिए ड्रैप्ड माने ढक जाना, इन कर्टन ऑफ रेन वर्षा के आवरण से, ठीक है ना। जब देखा तो उसने वो क्या थे, वो वर्षा के आवरण से क्या थे, ढक गए थे, ठीक है ना। अ कर्टन ऑफ रेन, वर्षा के एक आवरण से ढक गए थे। बट लेकिन सडनली अचानक अ स्ट्रांग विंड, अचानक अ स्ट्रांग विंड एक तेज हवा या एक मजबूत हवा कह सकते हो, बिगेन प्रारंभ हो गई, टू ब्लो बहना, ठीक है ना। अचानक से, लेकिन अचानक से अ स्ट्रांग विंड एक मजबूत हवा या एक झोंकेदार हवा बहना प्रारंभ हो गई। And along with the rain, और वर्षा के साथ साथ, अलंग मतलब साथ साथ कह सकते हो, जैसे आप ऐसे ऐसे साथ में चलते हो ना किसी के, तो एलंग बोल सकते हो, ठीक है ना। एलंग माने वहां यूज होता है। एलंग विथ द रेन, वर्षा के साथ साथ very large hail stone began. अब देखिए हेल स्टोन का मतलब क्या होता है, ये जो बर्फबारी होती है वर्षा के साथ साथ वेरी लार्ज हेल स्टोन, वर्षा बहुत बड़ी मात्रा में बर्फ बिगेन टू फॉल, बर्फ भी गिरना प्रारंभ हो गए, ठीक है ना। हेल स्टोन यानी बर्फ यानी ओला कह सकते हो, ठीक है, बिगेन टू फॉल गिरना प्रारंभ हो गए। चलिए, दीज ट्रूली, यह वास्तव में, ये सभी वास्तव में डिड रिसेंबल, एकदम मिलते, रिसेंबल मतलब मिलना जुलना, सेम टू सेम मिलते जुलते थे न्यू सिल्वर क्वाइंस, नए चांदी के सिक्के के समान। अब देखिए यहाँ कह सकते हो कि जो पोएट है, जो राइटर है, उसने Lencho का मजाक बनाया है कि ले Lencho, अभी तक तुम क्या जो बारिश होती है बड़ी बूंद को दस सेंट, छोटी बूंद को, छोटी बूंद को फाइव, पांच सेंट का बोलते थे सिक्का ना, लो अब गोला गिर रहा है तो गोलवा जो तुम्हारा गिर रहा है बर्फ का ओला जो गिर रहा है, ओला चांदी के सिक्के हैं, समझे ना, चांदी के सिक्के बना दिया है। तो वही बोला है, मजा ले रहा है, did resemble new silver coins, these ये सभी वास्तव में मिलते जुलते थे न्यू सिल्वर कॉइन्स, नए चांदी के सिक्के के समान, क्योंकि ओला सफेद होता है और चांदी भी आपकी क्या होती है सिल्वर, वो भी सफेद, वही तुलना की है। द बॉयज, लड़के एक्सपोजिंग देमसेल्व्स, जो अब देखिए यहाँ एक्सपोजिंग का मतलब समझिए ध्यान से। अब देखिए एक्सपोजिंग मतलब क्या है, द बॉयज लड़के एक्सपोजिंग देमसेल्व्स जो अपने आप को दिखा रहे थे या प्रकट कर रहे थे टू द रेन वर्षा में, अर्थात जो वर्षा में क्या कर रहे थे, भीग रहे थे। रैन आउट बाहर भागे या दौड़े, टू कलेक्ट इकट्ठा एकत्रित करने के लिए, इकट्ठा करने के लिए, द फॉर्जन पियरल्स, फॉर्जन मतलब फॉर्जन पियरल्स का मतलब कह सकते हो चमकती हुई मोती को, ठीक है ना, मोतियों को इकट्ठा करने के लिए रैन आउट बाहर दौड़े या बाहर भागे। चलिए अब इसके बाद क्या है, it's really getting bad now, it's it is, अब कह सकते हो इसे इट इज, यह अब हो रहा था बैड बहुत बुरा, अब यह बहुत बुरा हो रहा था वास्तव में, वास्तव में अब यह बहुत बुरा हो रहा था, ऐसे कह सकते हो। एक्सक्लेम्ड द मैन, आदमी ने कहा, आदमी ने कहा मतलब explain the, exclaimed the Lencho, Lencho ने कहा। आई होप, मैं आशा करता हूँ, इट पास की पासेज क्विकली, यह जल्द ही गुजर जाएगा, कह सकते हो, ठीक है ना। अब उसके बाद दिया है इट डिड नॉट पास, देखिए ये लाइन फ्यूचर के लिए है लेकिन प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज किया गया है। ऐसा होता है कि कुछ चीजें होती हैं जो आपके सामने वो फ्यूचर में हो लेकिन उसका टेंस प्रेजेंट में इंडेफिनिट में किया जाता है, ठीक है। It did it did not pass, देखिए इसको लिखा आई होप, मैं आशा करता हूँ इट पास क्विकली, यह जल्द ही गुजर जाएगा। It did not pass quickly, यह जल्द ही नहीं गुजरा, ठीक है ना, यह जल्द नहीं गुजरा। फॉर एन एन आवर्स, एक घंटे के लिए, द हेल रेंड, जो हेल यानी द हेल रेंड यानी जो ओला था, रेंड बरसता रहा, ऑन द हाउस से घरों पर, द गार्डन बगीचों में, द हिल साइड और पहाड़ियों में, द कॉर्नफील्ड खेतों में, कह सकते हो एक घंटे तक, फॉर एन आवर्स एक घंटे के लिए अर्थात एक घंटे तक, द हेल वर्ष द हेल ओला रेंड माने बरसना हो, अर्थात वर्ष, ओला रेंड बरसता रहा, on the house, on the house घरों पर, द गार्डन बगीचों में, द हिल साइड पहाड़ियों में, द कॉर्नफील्ड मकई के खेतों में, ठीक है। ऑन द होल वैली, और कहां पर, ऑन द होल संपूर्ण घाटी पर, होल माने संपूर्ण, वैली माने घाटी पर, ठीक है ना। द फील्ड वाज व्हाइट, जो खेत थे सफेद हो गए थे, एज इफ जैसा कि, कवर्ड ढक दिया जाता है, विथ साल्ट नमक से। जिस तरह से कोई चीज नमक से अगर ढक दी जाए सफेद दिखती है, उसी तरह द फील्ड वाज व्हाइट, जो खेत थे सफेद हो गए थे, ठीक है। देखिए अब चौथा पैराग्राफ है, नॉट अ लीफ, लीफ माने पत्ती, कोई भी पत्ती नहीं, रिमाइंड माने शेष बचना, ऑन द ट्रीज पेड़ों पर, अर्थात कोई भी पत्ती पेड़ों पर शेष नहीं बची थी। द कॉर्न फसल वाज टोटली डिस्ट्रॉयड, जो फसल थी पूरी तरह से डिस्ट्रॉय माने बर्बाद हो चुकी थी या खराब हो चुकी थी। द फ्लावर्स वर, जो <coughs> जो फूल थे, वर गॉन चले गए थे, फ्रॉम द प्लांट्स पौधों से, अर्थात जो पौधों पर फूल लगे थे वो भी क्या किए थे, वर गॉन चले गए थे। लेंचोज सोल, लेंचो की आत्मा, वाज फील्ड भर गई थी, फील्ड का से फील्ड बनाया, ठीक है। लेंचोज सोल यानी लेंचो की आत्मा वाज फील्ड भर गई थी, विथ सैडनेस दुख से या उदासी से, उदासी से लेंचो की आत्मा भरी गई थी। वेन जब the storm had passed, when माने जब, द स्टॉर्म माने तेज हवा या तूफान कह सकते हो, जब तूफान हैड पास्ड गुजर गया, ही स्टूड वह खड़ा हुआ, in the middle of the field यानी खेत के मध्य में, खेत के मध्य में या बीचों बीच, ही स्टूड वह खड़ा हुआ। And said to said to his sons अपने पुत्रों से कहा, a plague of locusts would have left more than this, कहने का मतलब अ प्लेग ऑफ लोकस्ट्स यानी टिड्डियों का एक दल, टिड्डियों का एक दल वुड हैव लेफ्ट छोड़ देता, मोर देन दिस इसकी अपेक्षा अधिक, यानी इसकी अपेक्षा अधिक, लेफ्ट माने छोड़ देते। कहने का मतलब जो टिड्डी होते हैं यदि वो फसल को कीट पतंग जो होते हैं खाते भी हैं तो लास्टवा में कुछ न कुछ छोड़ देते, इसकी अपेक्षा इस किसकी, जो ओला गिरकर पूरी फसल को बर्बाद कर दिया। अगर टिड्डी खाता तो कुछ न कुछ छोड़ भी देता है। तो वही बोला है किसने, लेंचो ने। The hail has left nothing, the hail यानी ओला ने, ओला हैज लेफ्ट कुछ, हैज लेफ्ट छोड़ा, नथिंग कुछ नहीं, अर्थात है, ओला ने कुछ नहीं छोड़ा। दिस ईयर इस साल, we will have no corn, इस वर्ष वी विल हैव हमारे पास, नो कॉर्न कोई भी फसल नहीं होगी, ठीक है, अर्थात कोई फसल नहीं रहेगी, ठीक है। अब देखिए इसका आगे का लाइन, लिखा है that night was a sorrowful sorrowful one, वह रात्रि क्या थी, एक दुख भरी रात थी, ठीक ना। दैट नाइट वह रात एक दुखद रात थी। ऑल आवर वर्क हमारा सारा काम अर्थात हमारा सारा परिश्रम, फॉर नथिंग कुछ नहीं हुआ अर्थात बेकार चला गया, ठीक है। देयर इज नो वन यहाँ कोई नहीं है, हु जो कैन हेल्प अस जो हमारी मदद कर सके, ठीक है ना। देयर इज नो वन कोई नहीं है, हु जो कैन हेल्प मदद कर सके, अस माने हमारी, हम हमारी। वी शैल वी शैल चाहे वी विल कोई भी पढ़िए। All go hungry this year, we shall हम सभी, वी शैल ऑल हम सभी, गो हंग्री भूखे रहेंगे, दिस ईयर्स इस वर्ष, अर्थात इस वर्ष हम सभी क्या रहेंगे, भूखे रहेंगे। वोला ने हमारी फसल को क्या कर दिया है, बर्बाद कर दिया है। दोस्तों देखिए इस वीडियो को मैं इसी पर एंड करूंगा, लेकिन तो आप इतना दिमाग में रखिए कि इतना सरल तरीके से मैं बताया हूं, एक एक वर्ड मीनिंग आप कॉपी कलम लेकर बैठिएगा और वो वर्ड मीनिंग जैसे जैसे मैं बताता चला जाऊं आप लिखते चले जाइएगा। और मेरा दावा एक बार नहीं आप दो बार देख लीजिएगा, पक्का है आपको एकदम इजी हो जाएगा। आप हिंदी केयर मत कीजिएगा, जो मैं बताऊं उसी को केयर कीजिए, जहां दिक्कत हो थोड़ा सेल्फ ले सकते हैं, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।